Kajal Raghwani ने भोजपुरी इंडस्ट्री का बताया काला सच, अश्लीलता और जातिवाद का यहां चलता है खेल। Kajal Raghwani भोजपुरी इंडस्ट्री का जाना पहचाना नाम है। उन्होंने कई हिट फिल्में दी हैं। इसके साथ ही वो जिस गाने में ठुमका लगाती हैं वो इंटरनेट पर वायरल हो जाता है। अदाकारा ने भोजपुरी इंडस्ट्री का काला सच सबके सामने रखा है। उन्होंने कहा है कि भोजपुरी इंडस्ट्री पुरुष बेस्ड है और यहाँ जो अभिनेता चाहते हैं वही होता है। इतना ही नहीं, फीस भी एक्टर की ज़्यादा होती है और एक्ट्रेस आधे से भी कम कीमत में काम करने को मजबूर होती है। इसके अलावा अदाकारा ने कई और राज खोले हैं। Kajal Raghwani ने एक इंटरव्यू में कहा है कि जिस तरह से Bhojpuri में अश्लीलता फैल रही है उसे देखकर बहुत तकलीफ होती है। Bhojpuri की ऐसी स्थिति देखकर भिखारी ठाकुर की आत्मा को भी ठेस पहुंचा होगा। लेकिन इसे रोकना महिलाओं के हाथ में नहीं बल्कि निर्माता और अभिनेता के हाथ में है। इसके साथ ही एक्ट्रेस ने बताया कि भोजपुरी इंडस्ट्री जाति में बटी है। इसके साथ काम करो तो उस जाति वाला एक्टर नाराज़ हो जाता है, इसके साथ काम करो तो वो नाराज़ हो जाता है। उनका इशारा Bhojpuri के दो सुपरस्टार पवन सिंह और खेसारी लाल यादव की तरफ था। दोनों के बीच जंग छिड़ी हुई है। लगातार दोनों हीरोज एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। अदाकारा ने कहा है कि गुजराती फिल्म में 30 से ज़्यादा फिल्में कर चुकी हूं, लेकिन वहां जाति वाली फीलिंग किसी में नहीं आई। लेकिन यहां तो यादव जी के साथ काम करो तो सिंह जी नाराज़, पांडे जी के साथ काम करो तो यादव जी नाराज़। यहाँ एक्ट्रेस को काफ़ी कुछ सहना पड़ता है। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने डर के बारे में भी बताया। जब उनसे पवन सिंह और खेसारी लाल यादव के बीच छिड़े विवाद पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि मैं अगर कुछ बोलूंगी तो मुझे फिल्में नहीं मिलेंगी और काम छिन जाएगा।